हाय फ्रेंड्स, मैं आज शेयर करने जा रहे हैं anda khichdi. आप इस khichdi को ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर कभी भी बना के खा सकते हैं। झटपट बन के रेडी हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो आइए फ्रेंड, देर न करते हुए रेसिपी देख लेते हैं। anda khichdi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी मसूर दाल लिए हैं और रेगुलर जो चावल हम घर में खाते हैं वही चावल ले लिए हैं एक कटोरी। जितना मैंने दाल लिए हैं उतना ही चावल ले लिए हैं। इससे khichdi का जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आते हैं। दाल और चावल के अंदर पानी डालने के बाद इस तरीके से मसलते हुए दाल और चावल को तीन चार पानी से धो के साफ कर लेंगे। दाल और चावल को धो के साफ कर लिए हैं। अब पानी डाल के दाल और चावल को भीगने के लिए छोड़ देंगे आधा घंटा के लिए। आधा घंटा के बाद दाल और चावल को एक स्ट्रेनर के अंदर छान लिए हैं। अब कढ़ाई के अंदर ऐड कर देंगे छः से सात टेबलस्पून के जितना सरसों के तेल। तेल गरम होने के बाद ऐड कर देंगे बड़े साइज के टुकड़ों में कटी हुई तीन पीस आलू। गैस के फ्लेम को हाई पर रखते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक आलू को फ्राई होने देंगे। आलू का कलर देखिए हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब सारे आलू को कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। सेम तेल के अंदर ऐड कर देंगे चार पीस उबला हुआ अंडा। गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक अंडा को फ्राई कर लेंगे। अंडा का कलर देखिए हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब सारे अंडा को कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। सेम तेल के अंदर ऐड कर देंगे दो पीस तेजपत्ता, चार से पाँच टुकड़ा दालचीनी, चार पीस इलायची, पाँच से छः पीस लौंग और आठ से दस पीस काली मिर्च। साथ ही साथ ऐड कर देंगे एक टीस्पून जीरा। गैस के फ्लेम को स्लो पर रखते हुए दस से पंद्रह सेकंड के लिए भुनेंगे। मसाले के अंदर से बढ़िया खुशबू आ रहे हैं। अब ऐड कर देंगे दो पीस बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मसाले के साथ मिर्ची को मिक्स करते हुए भुनेंगे पच्चीस से तीस सेकंड के लिए।
मिर्ची का कलर देखिए हल्का चेंज हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे लंबाई में कटी हुई दो मीडियम साइज के प्याज। गैस के फ्लेम को हाई पर रखते हुए प्याज को तब तक भुनेंगे जब तक प्याज पूरी तरीके से सॉफ्ट ना हो जाए। प्याज सॉफ्ट होने के बाद प्याज का कलर देखिए हल्का चेंज हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून भर के लहसुन का पेस्ट। साथ ही साथ ऐड कर देंगे डेढ़ टेबलस्पून अदरक का पेस्ट। प्याज के साथ अदरक लहसुन को मिक्स करते हुए भुनेंगे दो मिनट के लिए, जिससे कि अदरक लहसुन का जो कच्चा टेस्ट है वो चला जाए। दो मिनट भुनने के बाद मसाले के अंदर से बढ़िया खुशबू आ रहे हैं। अब ऐड कर देंगे लंबाई में कटी हुई दो मीडियम साइज के टमाटर। मसाले के साथ टमाटर को मिक्स करते हुए एक मिनट भुनने के बाद ऐड कर देंगे पाँच से छः टेबलस्पून के जितना पानी। पानी के साथ साथ ऐड कर देंगे सूखे मसाले, डेढ़ टीस्पून हल्दी पाउडर, डेढ़ टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर, दो टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर। साथ ही साथ ऐड कर देंगे मसाले के हिसाब से नमक। सारे मसाले को एक साथ मिक्स करते हुए तब तक भुनेंगे जब तक टमाटर पूरी तरीके से सॉफ्ट ना हो जाए। थोड़ी देर भुनने के बाद टमाटर देखिए पूरी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे फ्राई किया हुआ आलू और अंडा। मसाले के साथ आलू और अंडा को मिक्स करते हुए भुनेंगे दो मिनट के लिए। आलू और अंडा को भूनते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब सारे अंडा को कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। अंडा के साथ साथ दो टेबलस्पून के जितना मसाले हम अलग से रख देंगे। ये जो अंडा और मसाले हैं इसको हम बाद में ऐड करेंगे। भिगोया हुआ दाल और चावल को ऐड कर देंगे कढ़ाई के अंदर। गैस के फ्लेम को हाई पर रखते हुए मसाले के साथ दाल और चावल को मिक्स करते हुए भुनेंगे तीन से चार मिनट के लिए। दाल और चावल को भूनते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे गरम पानी। जिस कटोरी के नाप से एक कटोरी चावल और एक कटोरी दाल लिए थे, सेम कटोरी के नाप से आठ कटोरी पानी को गरम कर लिए हैं। अब सारे गरम किया हुआ पानी को ऐड कर देंगे कढ़ाई के अंदर।
पानी के साथ सारे चीज़ों को मिक्स करने के बाद ऐड कर देंगे पानी और दाल चावल के हिसाब से नमक। नमक डालते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखिए, क्योंकि मसाले भूनते टाइम भी हमने नमक ऐड किए थे। पानी के साथ नमक को मिक्स करने के बाद पानी के अंदर बॉयल आने देंगे। पानी के अंदर देखिए हल्का बॉयल आ चुके हैं। अब ढक के मीडियम फ्लेम पर छोड़ देंगे 20 मिनट के लिए। खिचड़ी को पकते हुए 20 मिनट हो चुके हैं। अब ढक्कन हटाएंगे। खिचड़ी को एक बार मिक्स करने के बाद चेक कर लेते हैं आलू ठीक से पक चुके हैं कि नहीं। आलू जो है देखिए कितने आसानी से कट हो रहे हैं। इसका मतलब दाल, चावल और आलू अच्छे से पक चुके हैं। अब ऐड कर देंगे फ्राई किया हुआ अंडा और मसाले। खिचड़ी के साथ मसाले और अंडा को मिक्स करने के बाद ऐड कर देंगे एक टीस्पून चीनी। चीनी के साथ साथ ऐड कर देंगे एक टीस्पून भर के गरम मसाला। एक टेबलस्पून भर के ऐड कर देंगे घी। घी, गरम मसाला और चीनी को खिचड़ी के साथ मिक्स करने के बाद गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं मैंने। अब ऊपर से डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च। सारे हरी मिर्च को डाल दिए हैं मैंने। अब ढक के 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। उसके बाद ही अंडा खिचड़ी जो है सर्व करने के लिए रेडी होगा। 10 मिनट हो चुके हैं, अब ढक्कन हटाएंगे। अंडा खिचड़ी एकदम रेडी हो चुके हैं। अब इस अंडा खिचड़ी को सर्व कर लेते हैं। खट्टा आम अचार के साथ अंडा खिचड़ी को सर्व किए हैं मैंने। एक बार इस तरीके से बनी हुई अंडा खिचड़ी को घर में ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके बनी हुई अंडा खिचड़ी के रेसिपी कैसे बने हैं। खाइए, खिलाइए और इंजॉय कीजिए। Thanks for watching.